KKR versus MI के बीच में आईपीएल का साठवां मुकाबला खेला जाने वाला है। अब आईपीएल ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। केकेआर की टीम क्वालिफाई कर चुकी है, एमआई की टीम बाहर हो चुकी है, तो ये एक एक्सपेरिमेंटल मुकाबला हो सकता है। एमआई की टीम कुछ यंग अपने मेंबर्स को चांसेस दे सकती है, सेम केकेआर, लेकिन केकेआर तब भी चाहेगी कि ये मैच जीते क्योंकि टॉप पर आना किसको पसंद नहीं है। और ये मैच में ना देखो, थोड़ा सा आप इन्वेस्ट स्मॉल लीग पे कम करो, मिनी जीएल जीएल पे फोकस करो। हम इस वीडियो में जानेंगे कि जीएल में हम किस तरीके से अपनी टीम बना सकते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि स्मॉल लीग के लिए उतना अच्छा मैच नहीं। एक तो मैंने जो बताया एक्सपेरिमेंटल हो सकता है, प्लस बारिश के चांसेस भी है ईडन गार्डन कोलकाता पे। दोपहर में भी भयंकर बारिश के चांसेस है और जब मैच स्टार्ट होगा तब थोड़ा हो सकता है बारिश रुक जाए, लेकिन उस टाइम पे भी तीस परसेंट चांसेस है बारिश के। तो ये मान के चलो कि पिच पे भी थोड़ी नमी हो सकती है और वहाँ पर बल्लेबाजों को थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है और हो सकता है गेम भी छोटा हो जाए। तो एक तो एक्सपेरिमेंटल मोड में टीमें खेल सकती हैं, प्लस बारिश, तो मैच स्मॉल लीग के लिए वैसे भी रिस्की हो जाता है। तो ध्यान रहो, चाहे कोई कितना भी बोले कि जैकपॉट है ये मैच में मैं ग्रैंड लीग जितवा दूंगा, झांसे में मत आना किसी के, अपना पैसा अपने दिमाग से लगाओ, ठीक है। तो ये मैच ग्रैंड लीग पे फोकस करो, ज़्यादा इन्वेस्ट मत करो। ईडन गार्डन का विकेट कैसा होता है? वन ऑफ द जो फास्टेस्ट आउटफील्ड में से एक है ईडन गार्डन का आउटफील्ड। इंडिया के अगर आप देखोगे तो ग्राउंड्स जितने भी हैं, थोड़ा ग्राउंड बड़ा साइज़, मतलब बड़ा होता है, बड़ा साइज़ में बड़ा होता है, लेकिन बल्लेबाजों के लिए अच्छा रहता है, आउटफील्ड भी तेज़ है। तो ये ध्यान रखना कि ओवरऑल ये आपको स्लाइट एडवांटेज फॉर बैटर देता हुआ दिखेगा ये विकेट। डोमेस्टिकली अगर आप देखोगे तो 86 मैचेस में 164 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। इस सीजन अभी तक यहाँ पे छः मुकाबले खेले जा चुके हैं। 195 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 197 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर। छः में से चार मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम जीती है। 22 विकेट स्पिनर, 46 विकेट पेसर। 46 में से 29 विकेट पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में मिले हैं, ठीक है। ये रहे वो छः मुकाबले आपके सामने, देख सकते हो। हर एक मुकाबले में रन्स बने हैं, बस ये लास्ट वाले मुकाबले में रन्स नहीं बने, लेकिन ईजी चेज हो गया, ठीक है। तो यही मान के चलो कि थोड़ा बैटर्स को जो है फेवर रहेगा अगर खुद बल्लेबाज ख़राब ना खेले तो। कोलकाता की टीम ग्यारह में से आठ जीती है, दो लेफ्ट हैंडर है यहाँ पे रिंकू सिंह को मिला के, नीचे वेंकटेश अय्यर तीसरे लेफ्ट हैंडर। मुंबई बारह में से सिर्फ चार जीती है, बाहर हो चुकी है। ईशान किशन और तिलक वर्मा दो लेफ्ट हैंडर है, वहाँ पे ऑफ स्पिनर सुनील नरेन, यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है वो टिम डेविड और नमन धीर है। सॉरी, केकेआर की टीम की बात करते हैं तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं प्लेइंग इलेवन में और कौन इनकी टीम से मस्ट have pick की कैटेगरी में रहेगा, फॉर्म कैसा है। फिल सॉल्ट का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, देखोगे लास्ट पाँच मैच में से सिर्फ एक में फ्लॉप हुए हैं, चारों में उड़ाया है। उसके बाद यहाँ पर आ, सुनील नरेन काफ़ी बेहतरीन फॉर्म में है। रघुवंशी को कभी मौके मिलते हैं कभी नहीं मिलते हैं। रसल भी अच्छी फॉर्म में, दो दो विकेट यहाँ निकाला हुआ है। रिंकू सिंह का फॉर्म उतना अच्छा दिखा नहीं है, कभी कभी मौके भी थोड़े कम मिले हैं। अय्यर ने अच्छा किया है। वेंकटेश अय्यर का फॉर्म अच्छा है, एमआई के अगेंस्ट ही इन्होंने सत्तर रन किया था, इनको ऊपर भेजो, ये एमआई के against most of the time perform करेंगे।
स्टार्क का भी फॉर्म वापस आते हुए दिखा है, वरुण चक्रवर्ती का भी फॉर्म वापस आते हुए दिखा है और हर्षित राणा ने तो अच्छा किया ही है। वैभव अरोड़ा लास्ट दो मैचेस से थोड़ा फ्लॉप होते हुए दिखे, ये इनकी टीम के फॉर्म है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स अगर आप देखोगे तो उनके आगे ऐसा निशान लगा दिया। मस्ट पिक कौन इनकी टीम से, वो है फिल सॉल्ट, सुनील नरेन, रसल, ठीक है। उसके बाद मिचेल स्टार्क, वरुण चक्रवर्ती, श्रेयस अय्यर, हर्षित राणा, ये सात इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जिनको आप अपनी टीम में रख सकते हो। लेकिन अगर इनमें से भी देखोगे ना तो वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा जिसकी टीम पहले गेंदबाजी करे अगर तो हर्षित राणा, और अगर इनकी टीम सेकंड गेंदबाजी करे तो वरुण चक्रवर्ती, तो ये एक हो गया इनमें से कोई एक। श्रेयस अय्यर अगर इनकी टीम चेस करे तो आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, ठीक है। तो हो गए पाँच, तो ये पाँच को तो आप लेके चलो, बाकी मैंने जो सात खिलाड़ी बताए सातों ही अच्छे पिक है इनकी टीम से, क्योंकि इनकी टीम अभी परफॉर्मेंस भी अच्छा कर रही है। Mitchell Starc, Vaibhav Arora power play में, डेथ में आंद्रे रसल, स्टार्क और हर्षित राणा, ठीक है। इनकी टीम से ये छः गेंदबाज जो है ये गेंदबाजी करते हैं बीस ओवर मिलके, इसमें से रसल के ज़्यादा चांसेस की शेयर करते हैं, कभी कभी वैभव अरोड़ा या जो भी महंगा साबित होगा वो शेयर कर लेते हैं एक आध ओवर, ठीक है। ये बेंच प्लेयर्स हैं इनके, ठीक है। यहाँ पर आओ, ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स। वैसे अब ये इतना इंपॉर्टेंट रह नहीं गया क्योंकि सबका स्टैट्स आपको ऑलमोस्ट पता होगा। कोई न्यू प्लेयर खेलता है ना, जैसे मैंने आपको बोला कि अब टीम थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर सकती है, तो उनका आप स्टैट्स देख सकते हो। जैसे अनुकूल सुधाकर रॉय खेलते हैं, बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, कितने मैच खेले, कितनी इनिंग में बल्लेबाजी है, कितने रन की, कितने का एवरेज, कितने का स्ट्राइक रेट है, कितने मैच की कितने इनिंग में कितने विकेट है। ये रिसेंट फॉर्म इनका। जो प्लेयर अभी खेल रहे हैं प्लेइंग इलेवन में, एग्जैक्ट मतलब है वहाँ पे, तो आप ना उनका रिसेंट फॉर्म वहाँ पे ही देखना, जो मैंने अभी स्कोर कार्ड दिखाया, ये इस टूर्नामेंट से पहले का। यहाँ पे सिर्फ न्यू प्लेयर का स्टैट्स आप देखो, अगर कोई और खेलता है तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ उसका स्टैट्स कैसा है, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है और बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हो टेलीग्राम चैनल से तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्री है बिल्कुल, ठीक है। अब एमआई की टीम की बात करते हैं, इनकी टीम का फॉर्म तो ख़राब है, लेकिन लास्ट मैच में सूर्या की जो पारी थी इनकी टीम ने काफ़ी अच्छा विन किया, हो सकता है इनकी टीम ये मैच भी जीत जाए। तो अगर आप देखोगे तो ईशान किशन, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, बुमराह एंड तुषारा, ये लोग का इंपॉर्टेंस काफ़ी इनकी टीम में। रोहित शर्मा और ईशान किशन का फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, नमन धीर ने भी कुछ खास नहीं किया है, हो सकता है ये इस मैच से बाहर आ जाओ और निहाल वढेरा को इनकी टीम जगह दे दे। सूर्य कुमार यादव ने काफ़ी अच्छा किया है, तिलक वर्मा ने काफ़ी अच्छा किया, हार्दिक पांड्या ने भी यहाँ तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट काफ़ी अच्छा किया है, विकेट निकालें और ये इंडियन टीम के लिए अच्छी बात है। इसके अलावा टीम डेविड को ज़्यादा मौका मिला नहीं, एक कंबोज ने, इनके बारे में भी आपको मैं आगे बताऊंगा, एक विकेट निकाला लास्ट मैच में। चावला लास्ट दो मैच में तीन चार विकेट निकाल चुके हैं, बुमराह अच्छी फॉर्म में, तुषारा ने एक मैच में तीन विकेट निकाला, बाकी मैचेज में फ्लॉप रहे। इनकी टीम से अगर आप देखोगे ना तो सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह, ये तीन मस्ट पिक हैं, आप अपनी टीम में इन तीनों को लेके जाओ। फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में ना तुषारा के ऊपर रिस्क ले सकते हो, तिलक वर्मा के ऊपर फर्स्ट बल्लेबाजी में जरूर ट्राई करो, रोहित शर्मा, ईशान किशन में से किसी एक को ले सकते हो, ये एक्स्ट्रा बता रहा हूँ मैं, बट ये तीन तो मस्ट पिक है, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हो। दोनों लेफ्ट आर्म पेसर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं और वही दिक्कत है सामने।
मिचेल स्टार्क है। नुवन तुषारा, जे बुमराह, एक कंबोज पावर प्ले के गेंदबाज। डेथ में बुमराह, तुषारा और पांड्या हैं। ये लास्ट मैच में पाँच ही गेंदबाजी ऑप्शन के साथ खेले थे और पांचों ने चार चार ओवर डाला था। वही एक्सपेक्ट करो। हाँ, अगर ये लोग इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे अगर किसी मतलब नहीं लेके आए थे, वैसे ज़रूरत पड़ती है तो लेके आते हैं, तो एक एक्स्ट्रा गेंदबाज बढ़ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा ये इनके बेंच प्लेयर से आप यहाँ पे देख सकते हो, कोइटीजी वगैरह खेलते तो क्या परफॉर्मेंस रहा था। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स। अगर ये विष्णु विनोद को खिलाते हैं तो देखो पैंतीस का एवरेज है डोमेस्टिकली, एक सौ तैंतालीस का स्ट्राइक रेट है, एक हंड्रेड भी, एक आठ आठ बार पचास भी किया। तो ध्यान रखना ये ये प्लेयर्स ना खेल सकते हैं। एमआई की टीम ऐसा कर सकती है कि वो अच्छे अच्छे खिलाड़ियों को मौका दे, जैसे शिवालिक शर्मा है। तो यहाँ पे इनके प्लेयर्स का स्टैट्स देखते हुए चलना, ठीक है। आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस फिर आप लोग ढूंढते रहोगे, ठीक है। कंबोज की मैं बात कर रहा था, राइट आर्म मीडियम है, रिसेंट लिस्ट में ये फॉर्म था। डोमेस्टिकली नौ मैच में ग्यारह विकेट, लिस्ट में पंद्रह मैच में तेईस विकेट है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था इनका। इसके अलावा दोनों टीमों के बीच में अभी तक तैंतीस बार मुकाबला हुआ है, एमआई ने तेईस बार और केकेआर ने दस बार। लेकिन हो सकता है ये मैच केकेआर जीत जाए। देखो मुझे ऐसा लगता है उनकी टीम फेवर कर सकती है, लेकिन मुंबई का जो एक दो मैच विनर है ना, वो अकेले दम पे मैच जिताना जानते हैं, जैसे कि सूर्य कुमार यादव ने लास्ट में जिताया था, तो वो कोई खड़ा हो गया तो अलग बात है। तो आप लोग अपना भी ओपिनियन दे सकते हो, आपको कौन लगता है कौन जीतेगा, और इससे आप पैसे भी कमा सकते हो। कुछ नहीं करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है Real11 का, जाके डाउनलोड करो। यहाँ पर ना आप देखो, यहाँ पर आप ट्रेडिंग, ओपिनियन ट्रेडिंग कर सकते हो, कौन जीतेगा ये मैच को, कोलकाता क्या इस मैच को जीतेगी, यस या नो, जिसमें भी आपका आंसर है आप यस नो में सबमिट करो। और मैच के बीच में ना आपको वहाँ पे दिखेगा, अगर आपने कोलकाता पे यस किया, कोलकाता का पलड़ा भारी है, तो आप उसमें प्रॉफिट में रहोगे, वहाँ पे दिखेगा। तो अगर आपका वो एक सेटिस्फाइंग अमाउंट है, हाँ आज मेरा इतना का प्रॉफिट हो गया, बहुत है, तो आप उससे एग्जिट कर लो। जब एग्जिट करोगे तो उसके बाद आपका प्रॉफिट बुक हो गया। अब मैच चाहे कोई भी जीते, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा आपको, आपका प्रॉफिट बुक हो गया। तो आप ऐसे भी इसमें सेफली खेल सकते हो। जब आपको आपका प्रॉफिट दिखा आप एग्जिट कर लो और आप उस दिन का मतलब आपका प्रॉफिट बन चुका। तो इसमें ये भी है, और ऐसे एक ही क्वेश्चन नहीं है, बहुत क्वेश्चन है। क्या जो टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग का फैसला लेगी? यस कर सकते हो, नो कर सकते हो। यहाँ पे जो टीम पहले बैटिंग करेगी क्या वो छः ओवर में पैंसठ रन या उससे ज़्यादा बना पाएगी? यहाँ पे जो टीम पहले बैटिंग करेगी अट्ठावन रन और उससे ज़्यादा पहले छः ओवर में बना पाएगी? ये भी जो है आप कर सकते हो। इसमें भी बीच में एग्जिट ले लो अगर आपका उस टाइम पे प्रॉफिट दिख रहा है तो, और अच्छे खासे पैसे कमाओगे। मैं आपको खुद भी अपना ओपिनियन टेलीग्राम पे शेयर करते रहता हूँ, रिजल्ट भी शेयर करते रहता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके साइन अप करो Real11 पे। अदर जो ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है वो आपके कमीशन पे देखो बीस परसेंट चार्ज करते हैं, जबकि ये सिर्फ और सिर्फ पंद्रह परसेंट चार्ज करते हैं। तो यहाँ से भी आपका बचत है, यहाँ पे आप फैंटेसी भी खेल सकते हो। लास्ट चार मैच जो इन दोनों टीमों के बीच में खेला गया उसमें केकेआर ने लास्ट मैच जीता जो अभी 2024 में खेला गया। वेंकटेश अय्यर का परफॉर्मेंस सत्तर रन, मनीष पांडे बयालीस, स्टार के चार विकेट, वरुण चक्रवर्ती के दो, सुनील नरेन के दो विकेट, रसल के दो विकेट। एमआई की तरफ से सूर्य कुमार यादव के छप्पन, नुवन तुषारा के तीन, बुमराह के तीन और पांड्या के दो विकेट।
ये वाला 2023 में खेला गया था, फिर से वेंकटेश अय्यर का नाम है यहाँ पे। ईशान किशन अट्ठावन, सूर्य कुमार यादव का नाम फिर से है यहाँ पे। बाकी रोहित शर्मा बीस रन ऐसा कुछ था परफॉर्मेंस। 2022 में खेला गया, फिर से वेंकटेश अय्यर का नाम है। रसल दो विकेट, यहाँ पे ईशान किशन का नाम फिर से है। बुमराह का नाम पाँच विकेट, उनका भी दोबारा नाम आया। 2022 में फिर से वेंकटेश अय्यर का नाम आया है, फिर से सूर्य कुमार यादव। तो सूर्य कुमार यादव जैसे वरुण चक्रवर्ती, आंद्रे रसल हो गए, सूर्य कुमार यादव, वेंकटेश अय्यर, ये सबका नाम कॉमन है, इन पे ध्यान रखना थोड़ा। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ये KKR की टीम का रिकॉर्ड है हेड टू हेड यानी अगेंस्ट एमआई और वेन्यू स्टेट्स यानी इस ग्राउंड पे। तो पी सॉल्ट एक मैच खेले पाँच रन बनाए अगेंस्ट एमआई, लेकिन इस ग्राउंड पे 69 का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर 80 का एवरेज है अगेंस्ट एमआई और 21 का एवरेज है इस ग्राउंड पे, ठीक है। श्रेयस अय्यर का 27 का एवरेज है अगेंस्ट एमआई और 29 का एवरेज है इस ग्राउंड पे। ऐसे ही अगर आप देखोगे तो सुनील नारायण 25 विकेट है, 22 मैच में 6 का एवरेज है, 17 का एवरेज इस ग्राउंड पे, अट्ठावन मैच में उनहत्तर विकेट है। इस टीम के अगेंस्ट और किसी का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है अगे मतलब KKR की तरफ से, लेकिन वेन्यू पे यहाँ पे देखो रमनदीप सिंह का छियासठ का एवरेज है, वरुण चक्रवर्ती चौदह मैच में उन्नीस, हर्षित राणा दस मैच में तेरह, पाँच मैच में छः विकेट वैभव अरोड़ा के हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर आप देखोगे यहाँ पे एमआई की तरफ से तो ईशान किशन सत्ताईस का एवरेज अगेंस्ट KKR, इस ग्राउंड पे तैंतालीस तैंतीस का एवरेज है। रोहित शर्मा चालीस का एवरेज अगेंस्ट KKR, सैंतालीस का एवरेज है इस ग्राउंड पे। दोनों का हेड टू हेड वेन्यू काफ़ी अच्छा है। सूर्य कुमार यादव चौवालीस का एवरेज है, इस ग्राउंड पे बीस का एवरेज है केवल। तिलक वर्मा छब्बीस का एवरेज है, इस ग्राउंड पे ज़्यादा खेले नहीं है। हार्दिक पांड्या उनचास का एवरेज है अगेंस्ट KKR और सोलह मैच में तेरह विकेट अगेंस्ट KKR, इस ग्राउंड पे सैंतीस का एवरेज है और सात मैच में सात विकेट। टिम डेविड का इकतीस का एवरेज है, जसप्रीत बुमराह सत्रह मैच में तेईस विकेट है। पीयूष चावला इस ग्राउंड पर पैंतीस मैच में इकतालीस विकेट है। तो इन खिलाड़ियों का record head to head venue अच्छा है, ये आप ध्यान रखना। थोड़ा प्लेयर बैटल देखते हैं कौन किसके सामने स्ट्रगल करता है। तो देखो ईशान किशन ना मिचेल स्टार्क और ये भी लेफ्ट आर्म पेसर के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, आप मानो या ना मानो। ये इंडियन टीम जो इंडियन मूल के खिलाड़ी है ना, पता नहीं क्या दिक्कत है इन लोगों को लेफ्ट आर्म पेसर से। इवन रोहित शर्मा भी जो है मिचेल स्टार्क के सामने स्ट्रगल करते हैं, लास्ट मैच में आउट किया था। सुनील नरेन ने भी इनको दस बार आउट किया एक सौ चौहत्तर गेंदों पे। डी चमीरा तो खेल नहीं रहे, छः बार आउट कर चुके हैं। यहाँ पर बाकी सभी एक एक बार आउट कर चुके हैं, जैसे वैभव अरोड़ा, वरुण चक्रवर्ती। यहाँ पर आओ तो नमन धीर ज़्यादा गेंदें खेले नहीं है किसी के। सूर्य कुमार यादव रसल के सामने पच्चीस गेंदों में तीन बार आउट है, उनचास रन बनाए। नीचे और कोई कुछ खास है नहीं, हार्दिक पांड्या बस रसल के सामने तेईस गेंदों में दो बार आउट हुए हैं। यहाँ पर आओ तो पी सॉल्ट थुसारा के सामने पंद्रह गेंदों में दो बार, बाकी सुनील नरेन उतना कुछ गेंदें खेले नहीं है किसी की। रसल बुमराह के सामने चौवालीस गेंदों में चार बार आउट हुए हैं। रिंकू सिंह बुमराह के सामने तेरह गेंदों में दो बार। तो इनके ना जो फिनिशर्स हैं उनके सामने बुमराह का रिकॉर्ड देखो तो बुमराह अगर स्लॉग ओवर्स में आए ना तो बहुत अच्छा कांटे का मुकाबला देखने मिलेगा रिंकू सिंह और रसल के सामने।
वेंकटेश अय्यर को देखो, बुमराह के सामने 22 गेंदों में दो बार आउट हो चुके हैं। जैसे मैंने बोला इनके जो फिनिशर्स हैं उनके सामने काफ़ी अच्छा किया है। श्रेयस अय्यर ने सबको अच्छा खेला है, बुमराह को भी अच्छा खेला है, ज़्यादा नीचे श्रेयस गोपाल ये सबको भी अच्छा खेला है, पीयूष चावला को भी अच्छा खेला है, तो ज़्यादा दिक्कत उनके सामने तो है नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से ना मैंने पी सॉल्ट और ईशान किशन दोनों को लिया है। देखो दोनों ही थोड़े, मतलब ये तो आउट ऑफ फॉर्म है, ये फॉर्म में है, लेकिन थोड़े हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। बैटिंग विकेट पे मोस्ट ऑफ द टाइम आप इनसे स्कोरिंग उम्मीद कर सकते हो। कीपिंग बैकअप भी है, तो एक अच्छे पिक रहते हैं स्मॉल लीग के। ईशान किशन थोड़ा बहुत अच्छा रिकॉर्ड है अगेंस्ट दिस टीम, लेकिन थोड़ा सा एक थ्रेट रहेगा सामने लेफ्ट आर्म पेसर जो है मिचेल स्टार्क, लेकिन फिर भी कीपिंग करेंगे तो मैंने ले लिया, टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी आएगी। गुरबाज वगैरह ये खेल नहीं रहे, उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। बैटिंग सेक्शन से बात करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, हमारे वीडियो में गिव अवे चलता है, आपको पता है। उसके लिए बस आपको कुछ सिंपल से रूल्स फॉलो करने हैं। सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि अगला जो वीडियो है आप नोटिफाइड रहो और गिव अवे में आप विन कर सको। दूसरी चीज़, ये वीडियो पे पार्टिसिपेट करने के लिए गिव अवे में आपको वीडियो को लाइक करना है, अपने चार या पाँच दोस्तों के पास, फैंटेसी देखने वाले दोस्तों के पास ये वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। प्लस ये वीडियो को विदाउट स्किप किया, अगर आप एक सेकंड भी मिस कर रहे हो तो आपका नाम मुझे नहीं दिखेगा जब मैं फिल्टर लगा के देखूँगा तो। तो आपको पूरा वीडियो देखना है। इसके अलावा आपको एक पॉजिटिव कमेंट करना है एंड या फीडबैक दे सकते हो, ठीक है, इस वीडियो के बारे में। तो आपका कमेंट, अगर आपने सारे रूल्स फॉलो किए हैं तो मैं फिल्टर लगा के देखूंगा, तो आप लोगों के कमेंट जिनके जिनके मुझे दिखेंगे उसमें से एक लकी विनर चूज़ किया जाएगा एंड उनको उनका अमाउंट मिल जाएगा। पिछले कुछ मैचेस से हमारा ये वीडियो में ये गिव अवे चल रहा है और काफ़ी अच्छा ये गिव अवे है, आप लोग भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं, सूर्य कुमार यादव मस्ट पिक, जिस तरीके से फॉर्म में कभी भी बड़ा स्कोर आ सकता है। रोहित शर्मा थोड़ा सा एक थ्रेट रहेगा, Sunil Narine and Mitchell Starc left arm pacer के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं बहुत भयंकर। मैंने अभी के लिए छोड़ा हुआ है, लेकिन हो सकता है ये इस मैच में अच्छा खेल जाए क्योंकि इनका नंबर्स काफ़ी अच्छा है हेड टू हेड और वेन्यू। लेकिन तब KKR की टीम में ना मिचेल स्टार्क नहीं हुआ करते थे, लेकिन सुनील नरेन तब भी हुआ करते थे। तो ये आप इनको ना कंसीडर कर सकते हो, ऐसा नहीं खराब पिक है क्योंकि बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है, नंबर्स अच्छे हैं तो ले सकते हो, बट फॉर्म थोड़ा कंसर्न है तो मैंने स्मॉल लीग में छोड़ा हुआ है। हो सकता है मैं इनको लेके भी चले जाऊँ आफ्टर टॉस, बता दूंगा आपको टेलीग्राम पे। तिलक वर्मा अच्छी फॉर्म में है, कंसीडर कर सकते हो। थ्री डाउन तक आ रहा है, नमन धीर जो है वो वन डाउन आ रहा है, हो सकता है वो ना भी खेले तो या फिर टू डाउन आएंगे, और जब टू डाउन आएंगे ना तो ये एक अच्छे पिक रहते हैं। मेरी टीम में एडजस्ट नहीं हो पाए ये रोहित शर्मा, अदरवाइज ये दोनों अच्छे पिक है स्मॉल लीग के। मैंने श्रेयस अय्यर को लिया, अगर इनकी टीम चेस करेगी तो मैं इनको छोड़ के मोस्ट प्रोबेबली तिलक वर्मा या फिर रोहित शर्मा में से किसी एक को लेके जाऊंगा इनके जगह पे। अभी के लिए इनको लिया है। वेंकटेश अय्यर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, जब जब पिछले पाँच मैच उठा के देखो मिनिमम स्कोर अगेंस्ट एम आई 43 का है, बाकी चार मैच में एक शतक है और तीन फिफ्टीज़ है। लास्ट मैच जो अभी पिछले दो तीन दिन पहले खेला गया था अगेंस्ट एम आई, सत्तर रन बनाए थे इन्होंने। बट दिक्कत क्या है इनकी बैटिंग पोजीशन <laughs> इनकी बैटिंग पोजीशन इतनी ख़राब है कि KKR की टीम इनके साथ मजाक कर रही है, कभी इनको वन डाउन भेजती है तो कभी बैटिंग के लिए नहीं भेजती है।
तो ये एक दिक्कत है, इसलिए छोड़ा हुआ है। रिंकू सिंह का भी बैटिंग पोजीशन थोड़ा नीचे है तो मैंने छोड़ रखा है। मिनी जीएल वगैरह में अगर आप ऐसी टीम बना रहे हो कि केकेआर की टीम की बैटिंग कॉलेज हो रही है, तब इनको लेके जा सकते हो। टिम डेविड भी बैटिंग नीचे करने आते हैं तो स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से उतने अच्छे ऑप्शन नहीं। रघुवंशी कभी कभी इंपैक्ट सब के तौर पर बाहर हो जाते हैं तो फील्डिंग के पॉइंट्स नहीं मिलेंगे, लेकिन कभी कभी ये वन डाउन आते हैं तो आप इनको कंसिडर कर सकते हो। लेकिन अगर इनकी टीम को अच्छा शुरुआत मिल गया तो इनका भी डिमोशन हो जाता है फिर, तो वो एक दिक्कत है, छोड़ दिया है। रमन नमन धीर उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। Sunil Narine must pick, Russell must pick, Hardik Pandya must pick, तीनों चार चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। हो सकता है रसल और हार्दिक पांड्या अकॉर्डिंग टू सिचुएशन एक एक दो दो ओवर कम कर दें, लेकिन हार्दिक पांड्या जिस तरीके से अपनी प्लेइंग इलेवन अनाउंस कर रहे हैं, ये अपने आप को पांचवा गेंदबाज के रूप में अनाउंस कर रहे हैं, तो ठीक ठाक ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। ये ओपन करेंगे, इन कभी भी प्रमोशन हो जाएगा, ये भी मिडल ऑर्डर में खेलेंगे। बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे, तो मस्ट पिक कैप्टेंसी मटेरियल है तीनों के तीनों। उसके बाद रोमारियो शेफर्ड खेल नहीं रहे, रमनदीप सिंह थोड़ा नीचे आ रहे हैं। बॉलिंग से अगर हम बात करें तो जसप्रीत बुमराह मस्ट पिक। अब जो मैंने ये टीम बनाई है ना, मैं केकेआर को फेवरेट मानते हुए टीम बना रहा हूँ क्योंकि उनका होम ग्राउंड है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वो अच्छा करें, फर्स्ट बैटिंग में वो लोग अच्छा स्कोर करें, सेकंड बैटिंग में उनके जो तीन बॉलर है जो चार चार ओवर पूरे करते हैं, इनको अच्छे खासे विकेट मिले। यहाँ पे मैंने सिर्फ जसप्रीत बुमराह को कंसीडर किया। अगर आप लोग को ऐसा लगता है ना कि इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी कर रही है तो आप इनमें से हर्षित राणा या वरुण चक्रवर्ती या स्टार्क, जिसकी मर्जी, मैं स्टार्क को नहीं छोड़ूंगा इस मैच में, लेकिन हर्षित और वरुण चक्रवर्ती में से किसी एक को छोड़ के ना मैं नुवन तुषारा को लेके जा सकता हूँ। लास्ट मैच जब ये केकेआर के अगेंस्ट खेले तो तीन विकेट निकाला था, तो डेथ में भी आएंगे तब ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तब देखेंगे आफ्टर टॉस। अभी के लिए आप चा आ, मतलब मैंने अभी इन तीनों को लिया है क्योंकि इनकी टीम फेवर कर रही है। आप चाहो तो पीयूष चावला के ऊपर ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। एक कम्बोज के बारे में आपको बताया, ये डोमेस्टिकली काफ़ी टैलेंटेड खिलाड़ी है, हो सकता है ये आपको दो या तीन विकेट निकालते हुए दिख जाए अगर इनकी टीम इनको फिर से मौका दे तो। तो ग्रैंड लीग में इनको ट्राई करना, स्मॉल लीग में उतने अच्छे पिक नहीं, कोइटी खेल नहीं रहे, वैभव अरोड़ा लास्ट दो मैचेस से काफ़ी ओवर कट रहे हैं इनके, और एक चीज़ है कि विकेट भी नहीं मिल रहे हैं, तो मैंने छोड़ दिया है। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। अब हम चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है। कप्तानी नरेन, वाइस कप्तानी मैंने हार्दिक को दिया है। अगर ये पांचवें गेंदबाजी के रूप में नहीं खेलेंगे, जैसे लास्ट मैच में ये खेल रहे थे ना कि फिफ्थ बॉलर यही है, तभी मैं इनको वीसी करूंगा। अदरवाइज रसल मेरे पास एक अच्छे ऑप्शन है। थोड़ा आप अलग करना चाहो तो स्काई भी है और यहाँ पे पी सॉल्ट भी है। ये विकेट कीपिंग बैकअप देंगे और ये सिर्फ बैटिंग से मतलब पॉइंट देंगे, तो इन दोनों को भी आप कर सकते हो, वो आपकी चॉइस है, बट ये तीन बेस्ट है इस मैच में, ठीक है। और इस टीम में कैसे चेंजेस कर सकते हो, इन इनमें से किसी एक को निकाल के कैसे आप नुवन तुषारे के ऊपर रिस्क ले सकते हो, या फिर आप इनमें से निकाल के किसी एक को रोहित शर्मा को ले सकते हो, या फिर श्रेयस अय्यर के जगह पे भी रोहित शर्मा को ले सकते हो, या फिर तिलक वर्मा। मैंने आपको सब समझाया है कब किसको ले सकते हो और किस सिचुएशन में ले सकते हो। अगर आपने पूरी वीडियो देखी होगी तो आप समझ जाएंगे किस तरीके से आपको टीम बनानी है। और हाँ, आफ्टर टॉस की अपडेट लेना मत भूलना, क्योंकि वही तो आपकी फाइनल टीम बनवा के देगी। उसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना पड़ेगा, फ्री है बिल्कुल। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जाओ और जुड़ जाओ टेलीग्राम चैनल से। वहाँ पे जुड़ जाओगे, वीडियो में जो पॉइंट समझाए, जब दोनों इन्फॉर्मेशन को मिक्स करोगे ना तो खुद से अपनी टीम बना पाओगे, क्योंकि आपको समझ में आने लगेगा किस तरीके से आपको टीम बनानी है। और ये अप टू पच्चीस मेंबर तक की टीम है स्मॉल लीग की, इसे आप ग्रैंड लीग में मत लगा देना। ग्रैंड लीग के लिए आपको कुछ एक रिस्क लेना पड़ेगा। जैसे मैंने बोला कि ये जो मैच है ना वो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा अच्छा है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ थुसारा को लिया है, यहाँ पर मैंने वेंकटेश अय्यर को लिया है, कैप्टन मैंने रसल को किया है, वाइस कैप्टन मैंने सूर्य कुमार यादव, कुछ एक रिस्क लिया है। एस एल प्लस डिफरेंशियल वाला कॉन्सेप्ट है। अगर आपको और भी रिस्क लेना है तो देखो ये ट्रंप पिक्स है, रिंकू सिंह, ए रघुवंशी, वेंकटेश अय्यर, रोहित शर्मा, थुसारा और हर्षित राणा। इनको एज प्लेयर रोटेट करो, मैच को रीड करो, ये सारी जो कंडीशंस देखते हुए कि टीम स्ट्रेंथ क्या है, कौन जीत सकता है इस मैच को, और उस डायरेक्शन में मैच को रीड करो। एंड उस डायरेक्शन में अगर टीम बना रहे हो जिसकी ज़रूरत पड़े उसको अपनी टीम में लो। प्लस ये जो चार ऑप्शंस बताए ना पांच, इसमें किशन, रोहित शर्मा और बुमराह को ऐड करो एज कैप्टन वाइस कैप्टन, इनको रोटेट करो, इन पे प्लेयर रोटेट करो, इन पे कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करो। आप एक सही डायरेक्शन में मैच को रीड करो। अगर उसी डायरेक्शन में मैच हो गया, आपका लक अच्छा रहा, तो आप अच्छा खासा ग्रैंड लीग में भी रैंक लेके आओगे। ग्रैंड लीग में लक बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए उसकी टीम कोई दे नहीं सकता है। इसलिए मैं जस्ट आपको समझाने के लिए बताता हूँ। अगर आपका भी लक अच्छा है, आपने भी थोड़ी अपनी स्किल्स के ऊपर काम किया है ना, तो आपका लक अगर अच्छा है तो आपका रैंक भी अच्छा आएगा। अब ये रैंक वन लेके आता तो मैं आपको नहीं देता ना, मैं खुद लगा लेता। तो समझो इस बात को, ग्रैंड लीग में लक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बाकी ये इसमें कुछ भी चेंज होता है मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। फटाफट जाओ, जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है। एंड होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा। यदि सिखाया है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।